पातर यह ती नियंद्रानाथ ठेवायला पाई जे तीन अकी नियंद्रानाथ कशी ठेवायल लगते है तुम्हीं सांगा कसा है कि साखर जी शरीराद जाना रही तैचा मेन रूट आहे तो खाना तुना चाहे मैक्जीमम अपन काई खातो यह चाह वरती आपला जासता फोकस असला अहारा ची भूमी का सगयात महत बश्या है अहारा मदे आत्ता जे काई डाइबेटीस प्रमान भारता मदे वाड़त चालने साधारन साथ कोटी रूगन आहे जनना डाइबेटीस जालेला है और नही जाला यह महित च नहीं महित च नहीं मजे जाला ही जहाँ कि ने आशे ही वरे चुरह गूडा है राइट? मां जे सद्य एबहरता जालेला ही डाइबेटीस संख्यावाड़त है सली च वहारा है कार्भारतियांचा हांचि अहारा ना जा जात्यार साथ इंडियन डायेट मदे 70 डक्के आपन कार्भोएड्रेट्स खायतो। जवर माझा अच्छा दुपार जेवन मी डोलाया समुना अल्ड, ता जात मैक्जीमम भात होता, पोली होती, भाक्री होती, थोड़ा सा वरण गेतला होता, थोड़ी भाजी गेतली होती। सत्तर डक्के हिस्सा कार्भोएड्रेट्स है। अणि प्रोटीन और फाइबर चा प्रमान त्या माणाने आपन कमी खातास्तो। जाच्या मुले शरीराथ साख्रेची पाथली वाडायल लागते। अणि यह कंट्रोल शरीराला जमला नाहीं कि डाइबेटीज दिसाल लागते। पहले अपले काम असले का पाइचे कि जे काई खातो त्यात। कमी कमी कार्भोएड्रेट्स माजा शरीराथ जाती। त्यास बरबर मी नियमीत एक्जरसाइज करतो है। यही तितकच महत्वाचा है। कारण जाका ही कैलरीज, जाका ही साखर माजा शरीराथ गेलीलिया है। ती वयामा मदून मी वापरत असतो। जर मी वयामाच करत नसेल, तर ती साखर तशीच रकता मादे पड़ू द्राना है। यहाचा सो बद, योगा, मेडिटेशन और प्राणायाम यहाचा ही तितकाच महत्वाचा है। यहाचा मदे कसस्त की स्ट्रेस, की वाद तनाव, हाँ रकता मदे साखर आनायला कारणीबूत होस्तो। जी शरेरात साखर साथलेली आहे, ती रकता मदे अन्या साथी तनाव, हाँ कुप महत्वाचा फैक्टर होस्तो। त्या मुड़े प्राणायाम, योगा, मेडिटेशन यहाचा ही आपलेला साथ घ्याल लगते। त्या मुड़े आपलेला रकता मदे शाखर आपन नियांत्र ना ठिवुशो।